रदरफोर्ड की दो फेलियर के बाद में एक साइंटिस्ट आए थे बोर, और उस बोर ने रदरफोर्ड की इन फेलियर्स को कम करने की कोशिश करी और उन्होंने बताया कि रदरफोर्ड जो कह रहा था कि इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं, तो फिर दूसरे मैक्सवेल नाम के एक साइंटिस्ट ने पूछा कि भाई चक्कर लगा रहे हैं तो इसकी एनर्जी जो है वो लॉस होनी चाहिए, और एनर्जी अगर लॉस है इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो न्यूक्लियस के अंदर जाकर गिर जाना चाहिए। ये बात उन्होंने पिछली बार कर ली थी। तो बोर नाम का एक साइंटिस्ट आया था और बोर नाम के साइंटिस्ट ने एक मॉडल दिया था जिसको अपन बोर एटॉमिक मॉडल के नाम से जानते हैं अपन। मोस्ट इम्पोर्टेंट इस साल के लिए भी, पिछले गए सालों के लिए भी ये Bohr's model इम्पोर्टेंट था, आने वाले सालों के लिए भी ये Bohr's model इम्पोर्टेंट है। अगले साल आप ये फिजिक्स के पार्ट में पढ़ोगे, है ना। तो Bohr atomic model theoretical portion से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेरिवेशन को अगर देख लें तो डेरिवेशन के पर्पज़ से भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। न्यूमेरिकल के पोर्शन से देखें तो न्यूमेरिकल के पोर्शन से भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है भाई, सबसे पहले बात कर लेते हैं पोस्टुलेट। ये सारे मॉडल्स को साथ के साथ पढ़ते रहो, साथ के साथ उतारते रहो। ठीक है भाई, किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड मत रहो कि हम वहाँ पढ़ लेंगे वहाँ पढ़ लेंगे। ठीक है भाई, जहाँ पढ़ाया जा रहा है वहाँ इसको पढ़ते रहो। नंबर फर्स्ट पोस्टुलेट, पहला पोस्टुलेट क्या किया था इसने, एटम हैज़ ए सेंटर और जिसको नाम दिया था न्यूक्लियस। ये कोई नई चीज़ नहीं थी क्योंकि अपन ने रदरफोर्ड में पहले से ये चीज़ पढ़ ली थी, तो पहली बात तो कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरी बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि रदरफोर्ड ने इसी बात के ऊपर अपने रूल्स को या लॉ को फेल कर लिया था। उसी बात को इसने दोहराया लेकिन किसी और तरीके से। इसने कहा कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स घूमता तो है लेकिन कहाँ पर, only in fixed circular orbit. कहाँ पर घूमता है, इन फिक्स्ड सर्कुलर ऑर्बिट। और ना केवल फिक्स्ड ऑर्बिट पर घूमता है जबकि इनकी एनर्जी भी क्या रहती है, फिक्स्ड रहती है, विथ फिक्स्ड एनर्जी। एनर्जी भी इनकी क्या रहती है, फिक्स्ड रहती है। और साथ ही साथ इनकी जो वेलोसिटी है वो वेलोसिटी भी क्या रहती है, फिक्स्ड रहती है। तीन चीज़ें कही, इलेक्ट्रॉन घूमता तो है, रदरफोर्ड तो यहीं चुप हो गया था इलेक्ट्रॉन घूमने के नाम से ही, लेकिन इन्होंने आगे और तीन चीज़ें कह दी हमारे को कि फिक्स्ड ऑर्बिट भी है, फिक्स्ड एनर्जी भी है और फिक्स्ड वेलोसिटी भी है। इन तीन फिक्स चीज़ों के साथ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है। रदरफोर्ड ने कहा था कि इलेक्ट्रॉन कहीं भी घूम सकता है, यहाँ भी घूम सकता है, यहाँ भी घूम सकता है, कहीं भी इधर उधर कहीं भी घूम सकता है, चारों तरफ कहीं भी घूम सकता है। लेकिन बोर ने क्या कह दिया कि भैया इलेक्ट्रॉन को घूमना है तो ये मैंने ऑर्बिट बना दी है, इस ऑर्बिट में ही तेरे को क्या करना है, चक्कर लगाना है। या फिर चलो तेरे का यह मन नहीं लग रहा है, अगले ऑर्बिट में आ जाओ, और मन नहीं लग रहा है अगले ऑर्बिट में आ जाओ। यानी कि ये फिक्स्ड ऑर्बिट है, इसी फिक्स्ड ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन को क्या करना है, रिवॉल्व होना है या चक्कर लगाना है। याद रहिएगा बात। ये जो फिक्स्ड ऑर्बिट है या फिक्स्ड एनर्जी है, इनको एक कंडीशन दी जाती है जिसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन कंडीशन। क्या बोलेंगे? क्वांटाइजेशन कंडीशन। अब ये क्वांटाइजेशन क्या होता है ये अपन अब समझते हैं, फिजिक्स में भी आएगा ये पोर्शन। तो क्वांटाइजेशन कंडीशन क्या है, क्या कंडीशन दी थी? Quantization condition. क्वांटाइजेशन को इस तरीके से समझो कि जैसे मेरे को कहीं सामान शिफ्ट अगर करना है तो मैं क्या करता हूँ, छोटे छोटे पैकेट्स के फॉर्म में उन सामान को मैं ले जाने का काम करता हूँ। सारा सामान एक साथ नहीं ले जा रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, छोटे छोटे पैकेट्स की फॉर्म में कर रहा हूँ। इसका मतलब फिजिक्स में कोई बड़ी चीज़ अगर अब मेरे को पढ़नी है तो उनको छोटे छोटे टुकड़ों में पढ़ेंगे और छोटे छोटे टुकड़ों में पढ़ने के बाद उनको सबको मर्ज कर देंगे, तो उस कंडीशन को बोलते हैं क्वांटाइजेशन कंडीशन। लेकिन बोर ने इसको क्या कहा था क्वांटाइजेशन कंडीशन को, तो उसने कहा था कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, only in those circular orbits for which the angular momentum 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 is integral integral multiple of h upon 2 pi. Most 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 important, integral multiple of h upon 2 pi. यानी कि इलेक्ट्रॉन केवल और केवल उसी सर्कुलर पाथ में इलेक्ट्रॉन मूव करेगा या ऑर्बिट में एंगुलर मूव करेगा या रिवॉल्व होगा जिसके एंगुलर मोमेंटम की value h upon two pi के इंटीग्रल मल्टीपल में हो। यानी कि इंटीग्रल मल्टीपल का मतलब या तो हो एच अपॉन टू पाई या हो two h upon two pi, two h upon two pi, three h upon two pi. अब यहाँ पर एच क्या है, तो एच यहाँ पर है प्लांक कांस्टेंट। क्या है ये? Planck constant. अब ये एच अपॉन टू पाई की वैल्यू टू कब होगी, थ्री कब होगी, तो जब अपन इलेक्ट्रॉन की ऑर्बिट्स की बात करेंगे, तो जब ऑर्बिट्स की वैल्यू वन तो ये one h upon two pi, जब ऑर्बिट की वैल्यू टू तो two h upon two pi, जब ऑर्बिट की वैल्यू थ्री तो two three h upon two pi. ऐसा कभी नहीं होगा one point five upon h upon two pi, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तो ये वैल्यू जो होगी वो क्वांटाइजेशन कंडीशन को फॉलो नहीं करेगी, ठीक है। और इसको आगे एक्सप्लेन कैसे करेंगे अपन, तो जैसे अपन ने कोई ये न्यूक्लियस बनाया, इलेक्ट्रॉन को घूमना है इस वाले ऑर्बिट के अंदर, तो इस वाले ऑर्बिट में घूम रहा है तो यहाँ पर इसके एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होगी, h upon two pi. Second second orbit में इलेक्ट्रॉन को मूव करना है तो इसको क्या कह दिया अपन ने, इसके एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू हो गई two h upon upon two pi. याद रखिए बात, यानी कि एन की वैल्यू क्या है, तो एन की वैल्यू हो गई अपनी इंटीजर। क्या वैल्यू हो गई हमारी, इंटीजर हो गई। एन की वैल्यू क्या करें अपन, इंटीजर है। और एन की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, तो एन की वैल्यू वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है। और इनको बोर ने कुछ नाम भी दिए रखे थे कि एन की वैल्यू जब वन होगी तो अपन इसको बोलेंगे के, एन की वैल्यू टू होगी तो इसको बोल दिया एल, इसको एम, इसको एन। और इनको क्या नाम दे दिया अपन ने, सभी को एक साथ मिलाकर कह दिया ये तो है शेल है भाई, ये तो क्या है, शेल है। ठीक है भाई। अब क्या कहा अपन ने, एंगुलर मोमेंटम की value h upon two pi है, तो ये एंगुलर मोमेंटम क्या बीमारी है, फिजिक्स का है ये मोमेंटम, तो एंगुलर मोमेंटम। तो एंगुलर मोमेंटम कैसे फाइंड आउट करते हैं अपन, तो जैसे अपन ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस की बात करी और अपन ये इलेक्ट्रॉन को मूव करवा रहे हैं, तो भैया ये इलेक्ट्रॉन है, इसका मास भी है कोई ना कोई, और इस डायरेक्शन में ये क्या कर रहा है, we velocity से मूव कर रहा है। फिर इसने डायरेक्शन चेंज किया तो यहाँ पर ये आ गया, इसकी इसका इधर वेलोसिटी हो गई, फिर डायरेक्शन चेंज हुआ, फिर डायरेक्शन चेंज हुआ, तो यहाँ पर क्या हो गया, इसका डायरेक्शन we velocity हो गई। क्लियर। यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन है, इसका कोई ना कोई मास है। ठीक है, एंगुलर मोमेंटम को डिनोट करते हैं अपन एल से। कैसे डिनोट कर रहे हैं अपन, एल से। और एक क्या है, ये वेक्टर क्वांटिटी है। आप लोग फिजिक्स में पढ़ोगे वेक्टर और स्केलर क्वांटिटी क्या है। ठीक है भाई, एल क्या है, वेक्टर क्वांटिटी, जिसको अपन ने कहा आर इंटू पी, ये भी वेक्टर, ये भी वेक्टर। Are क्या है, तो आर ये रेडियस है, ये क्या है अपनी आर रेडियस है, आर क्रॉस पी. पी क्या है, मोमेंटम। मोमेंटम की वैल्यू किससे निकालते हैं अपन, एम इंटू we, तो इसको अपन यहाँ पर रख सकते हैं। ये लिखा अपन ने R vector quantity cross M into V. ठीक है, ये एक ऑपरेशन है, एक्स ऑपरेशन है। इस एक्स को अगर अपने को रिमूव करना है तो यहाँ पर क्या लेना पड़ेगा अपने को, L is equal to R, cross को हटाया अपन ने तो यहाँ लगाना पड़ेगा साइन थीटा। ठीक है, अब ये साइन थीटा यहाँ कितना है, तो यहाँ पर ने कहा नब्बे डिग्री, नाइन्टी डिग्री है, तो साइन थीटा की वैल्यू साइन नाइन्टी और साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है वन, तो एल आ गया हमारा एम we are.
ये कहाँ से आया अपने को ये पता लग गया, और अगर नहीं आवे तो सीधा ही अपन लिख सकते हैं R L is equal to M V R. ठीक है, यानी कि ये एम वी आर की वैल्यू किसके इक्वल होनी चाहिए, N H upon two pi के इक्वल होनी चाहिए। तो अपन यहाँ पर लिख सकते हैं M V R is equal to N H upon two pi अगर है, जहाँ पर एन की वैल्यू क्या है, नंबर ऑफ शेल। तो M V R is equal to N H upon two pi जिन जिन के लिए है वहाँ वहाँ पर इलेक्ट्रॉन मूव कर सकता है, रिवॉल्व कर सकता है, उसके अलावा कहीं भी दूसरी जगह रिवॉल्व नहीं करेगा। अगर अपन कहें कि यहाँ पर एन एच की value N H upon two pi, यहाँ पर एम वी आर की value N H upon two pi, तो यहाँ पर कभी भी इलेक्ट्रॉन बीच में नहीं जाएगा। क्लियर भाई, बात समझ में आई? ये तीन पोस्टुलेट्स अपन ने आज बात करी है, बाकी की बात अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.